हाँ जी नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी प्रिय छात्रों का पैरामेडिकल और नर्सिंग के number one channel study with Ritesh में। तो गाइज़ यहाँ पे Bihar paramedical 2022 का second round seat allotment result आने के बाद अभी भी बहुत से विद्यार्थियों के मन में एक डाउट्स है, क्वेश्चन चल रहा है कि सर हमको तो कॉलेज नहीं मिला, तो क्या sir second round seat allotment result आने के बाद मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग होगा या नहीं होगा। मतलब डेली बच्चों के द्वारा जो है ये चीज़ पूछा जा रहा है कि सर हम लोग का मॉप अप कब से स्टार्ट होगा, है ना, sir mop up offline counselling होगा भी या नहीं होगा। अब देखिए मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग का मतलब क्या होता है, तो देखिए सेकेंड राउंड भी समाप्त हो जाने के बाद, यानी second round seat allotment result आ जाने के बाद भी कुछ सीटें बच जाती है। जैसे सपोज़ कीजिए कि बहुत बच्चों को सेकंड राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ, लेकिन ज़रूरी थोड़ी है कि उसमें सभी स्टूडेंट कॉलेज में एडमिशन ले ही लेंगे। तो कुछ बच्चे जो है नहीं ले पाते हैं एडमिशन, उनको कोर्स उनके मन लायक नहीं मिलता है, तो होता क्या है कि कुछ सीटें बच जाती है। अब कुछ सीटें बच जाती है तो उसके बाद बोर्ड क्या करता है, सोचता है कि इन सीटों को फुलफिल करने के लिए एक मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग करवाया जाए, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे मिली जानकारी के अनुसार देखिए, अगर हम पिछले तीन सालों की बात करें तो पिछले तीन सालों में मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग हुआ ही नहीं है, है ना। तो इस बार भी यही एक्सपेक्ट है, यही आशा है कि बच्चों नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि अगर मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग होता तो बोर्ड के तरफ से कोई ना कोई नोटिस, कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन अभी तक आ जाता। या जिस तरह से आप लोग का शेड्यूल निकाला था, बताया गया था कि फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट इस दिन होगा, है ना, सेकंड राउंड का इस दिन से आएगा, उसके नीचे जो है मॉप अप के बारे में भी दिखा दिया जाता। बट यहाँ पे पिछले तीन सालों से, यानी पहले होता था लेकिन तीन सालों से बात करें तो यहाँ पे मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग नहीं होता है। तो यहाँ पे आप यही मान के चल सकते हो कि फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड में ही जो सीट है वो फुल हो चुकी हैं, इसीलिए जो है बोर्ड के द्वारा ये मॉप अप ऑफलाइन काउंसलिंग नहीं निकाला जाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मुझे लगता है कि आप लोग का हर एक डाउट क्लियर हो गया होगा। और दोस्तों यदि आपका रैंक ज़्यादा है और आपको कॉलेज नहीं मिला तो आपको निराश होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आप नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कीजिए, नेक्स्ट ईयर में आपको बेस्ट देना है, तो इसके लिए जो है अभी से ही आप तैयारी में लग जाइए और हमारे चैनल से जुड़ जाइए। यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लासेस दी जाती है, हर एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। और दोस्तों यदि आप कम समय में एकदम बेहतरीन तरीके से पढ़ना चाहते हैं, एकदम प्रॉपर तैयारी चाहते हैं, आप हर एक सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों अगर आप चाहो तो हमारा आप पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। न्यू बैच 25 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको डाउनलोड करना होगा Study with Ritesh एप्लीकेशन को, और फुल कोर्स को अनलॉक करना होगा मात्र सेवन फिफ्टी रुपीज़ में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको डेली लाइव क्लासेस दी जाएंगी, हर एक सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर होंगे, जो भी पढ़ाया जाएगा वो लाइव चलेगा और लाइव क्लासेस एंड हो जाने के बाद आपको हर एक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो भी मिलेगा, साथ ही साथ डेली क्लासेस नोट्स भी आपको अवेलेबल होंगी और उसके बाद मेगा टेस्ट। और लास्ट में, यानी जब लास्ट में देखिए कोर्स का वैलिडिटी क्या रहेगा, तो कोर्स आपका एग्जामिनेशन तक चलेगा, यानी जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता है 2023 का तब तक आपका कोर्स अवेलेबल रहेगा ऐप पे, ठीक है। और कोर्स कंप्लीट हो जाने के बाद आपको उसके बाद लास्ट 15 इयर्स का पी वाई क्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करवाए जाएंगे। तो दोस्तों जल्दी कीजिए, न्यू बैच को ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी को बनाइए एकदम शानदार। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में।